भाई बात हो चाहे बॉर्डर की लड़ाई की या फिर हो एग्जाम के लिए पढ़ाई की, एक ही बात है, मेहनत तो करनी पड़ती है। कुछ भी कह करके बच नहीं सकते इस मेहनत से। उम्मीद तो तुम ये करते हो कि हमारे देश के लोग हमारे लिए ये काम करें, वो काम करें, देश को पता नहीं कहां से कहां ले जाएं। और जब बात आती है खुद के करने की तो हम लोग अगले बगले तलाशते रहते हैं, बहाने बनाते रहते हैं, थक गए, हमारे बस की नहीं है, एग्जाम बहुत पास है, अब कहाँ पढ़ाई करेंगे। एग्जाम आने से पहले ही चढ़ाई को देखना शुरू कर देते हैं और अपने मन के अंदर डर बना के बैठ जाते हैं, पता नहीं एग्जाम कैसा होगा, रिजल्ट कैसा होगा। इसीलिए तो हम लेके आए हैं दो हज़ार सत्रह Botany का पार्ट टू। हम लोगों के अंदर ना दो तरह के आदमी हैं, एक जो जीता वो सिकंदर वाले। इस कहानी में तो ये था कि एक नालायक सा लड़का जिसका काम केवल मस्ती मारना था, अपने दोस्तों के साथ टाइम वेस्ट करना था, और अचानक कंडीशन में बदलाव आए, कंडीशनों से समझा, सीखा और उठा और चैंपियन बना। तो कुछ ऐसे भी हैं जो करना तो कुछ चाहते हैं और करते कुछ हैं, लेकिन फिर कोई ना कोई चाहिए होता है जो उनकी गर्दन पकड़ करके रास्ता दिखा दे कि भाई इधर चलना है और ऐसे करना है। Chek De India, चैंपियन बनने के लिए मेहनत करना सिखा दे, जो तुम्हारे हाथ पैर चला दे, जीतना सिखा दे हर इम्तिहान में। जब देश की बात आती है ना तो हम सब लोग सिर्फ ये बोलते हैं कि ये हमारी हेडेक नहीं है, अपना काम बनता भाड़ में जाए जनता। शिकायत तो बहुत करते हैं, हम खुद क्या करते हैं? कभी सोचा है देश है क्या? देश क्या मिट्टी का टुकड़ा है? भाई ये उन ईंटों का बना हुआ जिन ईंटों को हम हम कहते हैं। हम सबका है ये देश, भारत माता। ऐसे ही हम सब लोगों का काम भी है इस देश को प्रोग्रेस कराने के लिए, उम्मीदों को जगाने के लिए। तुम्हें क्या लगता है ये एग्जाम केवल तुम्हारा है? इस एग्जाम को पार करोगे तो केवल नौकरी मिलेगी? वो जो नौकरी है क्या वो देश में कंट्रीब्यूशन नहीं है? क्या जस्ट तुम्हारा उद्देश्य यही है कि भाई कुछ पैसे मिल जाएं, जिंदगी सेट हो जाए? कभी सोच के देखा तुम क्या करना चाह रहे हो? ये पढ़ाई है, जिंदगी की लड़ाई, और ये लड़ाई वो है जिससे ना सिर्फ हम जीतते हैं बल्कि देश जीतता है। अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बातें सुनो, वो सारी दुनिया में जाकर के बड़े प्राउड से बोलते हैं कि मैं भारत का हूं और भारत मेरा है, क्योंकि उन्हें उम्मीद है सबसे, तुमसे भी उम्मीद तो यार पता नहीं किस किस को है तुमसे, क्योंकि हम सब लोग ये जानते हैं कि तुम हो देश का फ्यूचर। तुम जो करोगे आज वो काम करेगा, वो है जो मेरे देश को बनाएगा, कोई और नहीं करने वाला। हम सब लोगों के अपने अपने छोटे छोटे काम हैं अपने करियर डेवलपमेंट को लेकर के। हम जो अपना करियर बना रहे हैं ना, इसी करियर से हमारा देश भी बनेगा। तो फिर ढीले कैसे पड़ सकते हो? कैसे इस लड़ाई से डर सकते हो? और वैसे भी आई फ्लाई का साथ तो घबराने की क्या बात।
शॉर्ट, एक्यूरेट, फास्ट और एफिशिएंट तरीके से वो दरवाजे खुलने वाले हैं जिनसे रोशनी तुम्हारी अंधेरी दुनिया में पड़ जाएगी, एग्जाम से लड़ने की हिम्मत बढ़ जाएगी। फिर चाहे कितना मुश्किल रास्ता हो, तैयारी तो आसानी से कर लेंगे, समझ लेंगे एग्जाम को भी और इस चढ़ाई को भी पूरा कर लेंगे। तो चलिए फिर कुछ और क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। अब यहां बात कर रखी है प्लांट के सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स की। भाई प्लांट जब अच्छा खासा मैच्योर हो जाता है ना, तो वो तरह तरह के अलग अलग कंपाउंड बनाता है। वो कंपाउंड जो खुशबू देते हैं, जो रंग देते हैं, जो स्वाद देते हैं और दवाइयां भी देते हैं। और यहां पूछा हुआ है कि इनमें से कौन सी बात इन केमिकल्स के बारे में इनकरेक्ट है। जैसे कि एट्रोपिन क्या इंडोल एल्कलॉइड है, लाइमोनिन क्या सिट्रस में मिलता है, ग्रीन टी में क्या पॉलीफिनॉल मिलते हैं, साइनिडीन है क्या रेड कलर के लिए रोज के अंदर। इनमें से लाइमोनिन की बात तो तुम अभी लास्ट पार्ट में भी कर चुके हो। नींबू निचोड़े थे, संतरे निचोड़े थे, याद है कुछ? और वहां भी तुमने किसी की आंख के अंदर संतरे का स्प्रे किया था। वो केमिकल, वो खुशबू संतरे की लाइमोनिन ही थी। तो तुम्हें ये तो यही मालूम है कि ये ऑप्शन ठीक है। बाकी बचे हुए ऑप्शनों के लिए थोड़ा सा ज्ञान और बटोर लेते हैं। अब जैसे कि एक पेड़ है जिसका नाम है नाइट शेड, इससे मिलने वाले केमिकल का नाम है एट्रोपिन, जिसका स्ट्रक्चर सामने दिखा रखा है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट दवाई है, खासतौर से जब जब कभी पेस्टिसाइड की टॉक्सिसिटी हो जाए। पेस्टिसाइड खासतौर से ऐसे जो नर्वस सिस्टम पर अटैक करते हो, जैसे कि एसिटाइल कोलाइन के रिसेप्टर पर अटैक करते हो, और ये दवाई उनके असर को कम कर देती है। पता नहीं कितनी जिंदगी को बचाया होगा इस दवाई ने। ऑप्शन में यह पूछ रखा था कि क्या ये दवाई इंडोल की टाइप की है। अब इंडोल का जो रिंग है वो है ये, तो नोटिस करो कि क्या ये रिंग यहां अवेलेबल है, मुझे तो कहीं दिख नहीं रहा। चश्मे लगा लो, माइक्रोस्कोप लगा लो, तब भी नहीं मिलेगा क्योंकि ये है ही नहीं। अब आती है बात चाय की। भाई चाय तो बहुत लोग पीते हैं, मैं भी बहुत पीता हूं, बट ग्रीन टी आजकल तो फैशन है। ग्रीन टी बड़ी महंगी आती है क्योंकि लोगों ने बता रखी है ये बात कि ग्रीन टी के अंदर बहुत सारे पॉलीफिनोलिक कंपाउंड्स और फ्लेवोनॉइड्स मिलते हैं, जो ना सिर्फ हमारी उम्र के लिए बढ़िया है बल्कि ये हमारे कैंसर से लड़ने की क्षमताओं को भी बढ़ाते हैं। तो भाई कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक छोड़ दो, चाय पीना शुरू कर दो। और अगर चाय पीने का मन ना करे ना तो थोड़ा सा जूस ही पी लो, संतरे का जूस। उसमें भी ऐसे बहुत सारे केमिकल मिलते हैं जो हमारी बॉडी के लिए बड़े अच्छे हैं। अब रही गुलाब की बात, गुलाब की फूल के तो बहुत इस्तेमाल है हमारी लाइफ में। गुलकंद भी बनाते हैं इससे, गुलकंद, और साथ में अभी कुछ दिनों में पिटने पिटाने के लिए भी इस्तेमाल होने वाला है। इसका जो लाल रंग है ना, साइनाइडिन की वजह से होता है। अगेन एक और फ्लेवोनॉइड है। क्वेश्चन वापस है, एट्रोपिन में तो तुम्हें इंडोल मिला नहीं, भूल जाओ इस बात को। संतरे का जूस तुम निकाल चुके हो, उसमें था। ग्रीन टी के अंदर पॉलीफेनॉल्स मिलते हैं और यही है लाल रंग के लिए जिम्मेदार। तो ऑप्शन नंबर ए हो गया इसका incorrect. Question number forty six, nitrogen cycle की कहानी है भाई। एनवायरनमेंट में नाइट्रोजन फिक्सेशन की स्टोरी और जो नाइट्रोजन फिक्स हुआ उसके डिग्रेडेशन की स्टोरी। जब भी कभी नाइट्रोजन को फिक्स करना होता है तो नाइट्रोजनेज नाम का एंजाइम है जो एन टू को अमोनिया में कन्वर्ट कर सकता है।
और नाइट्रोबैक्टर नाम का एक बैक्टीरिया है जो एन ओ टू को एन ओ थ्री में कन्वर्ट कर सकता है। आंसर चेक करना चाहो तो यहीं कर लो। पी का चार दो ऑप्शनों में है और आर का टू केवल एक ही ऑप्शन में है। ऑप्शन नंबर वन इसका बढ़िया आंसर है, बट थोड़ा सा ज्ञान और भी बटोर लो। जब भी कभी हम लोग नाइट्रोजन साइकिल की बात करते हैं तो जो हवा में एन टू मौजूद है उस एन टू का फिक्सेशन बैक्टीरिया करते हैं, प्लांट प्लांट के बस की नहीं है भाई ये काम। ये नाइट्रोजन को फिक्स करके अमोनिया बनाएंगे और इस अमोनिया को बाकी जो ऑर्गेनिज्म है जो खाएंगे प्लांट को अपनी बॉडी के टिश्यू में कन्वर्ट करेंगे, जैसे कि हम अपने मसल्स बनाते हैं। लेकिन डेथ में यही सारे के सारे जो अमोनिया जो स्टोर हुआ था प्रोटीन्स के रूप में, ये डिग्रेड हो जाएगा, अमोनिफिकेशन, और बाद में इसी का नाइट्रिफिकेशन और डीएमिनेशन होकर के नाइट्रोजन वापस एनवायरनमेंट में पहुंच जाने वाली है। इसके लिए लंबी तगड़ी सी साइकिल है भाई, सब कुछ याद होती हो या ना होती हो, बट ये दो प्रोसेस जरूर याद कर लेना। नाइट्रिफिकेशन जिसमें एक में अमोनिया का एन ओ टू में कन्वर्जन है और दूसरे में एन ओ टू का एन ओ थ्री में कन्वर्जन है। जब भी कभी N O two N O three में कन्वर्ट होगा तो उसे बोलोगे नाइट्रिफिकेशन, और करने वाले बैक्टीरिया का नाम है नाइट्रोबैक्टर। तो फिर ये भी याद रख लेना कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में जो एंजाइम है वो नाइट्रोजनेज है। मोलिब्डेनम फेरस चाहिए होते हैं उसको, आठ इलेक्ट्रॉन और सोलह ए टी पी चाहिए होते हैं एक एन टू को अमोनिया में कन्वर्ट करने के लिए। ये कहानी चावलों की फील्ड में भी है। जब भी तुम नाइट्रोजन फिक्सेशन पढ़ोगे तो चावल के बिना काम नहीं करने के। चावल के फील्ड में जो पानी भरा होता है ना, वहां भी काफी सारे साइनोबैक्टीरिया रहते हैं जो नाइट्रोजन फिक्स करते हैं और इन चावलों को नाइट्रोजन प्रोवाइड कराते हैं, जिससे प्लांट बढ़िया ग्रो करता है। तो कुछ बैक्टीरिया ऐसे भी होते हैं तो प्लांट की जड़ों के साथ ही रहते हैं, जैसे कि राइजोबियम, जो रूट नोड्यूल्स में बैठ करके नाइट्रोजन फिक्स करते हैं प्लांट के लिए। और जब इनकी बात करो ना तो ये भी जान लेना ग्लूटामेट की कहानी क्या है और लैग हीमोग्लोबिन की स्टोरी क्या है। क्या पता अगली बार यही देखने को मिल जाए। ऑप्शन दोबारा सामने आ गया तुम्हारे, आंसर तुम पहले निकाल चुके हो, तो क्या टाइम वेस्ट करना, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, म्यूटेंट्स की बात कर रहे हैं भाई। दो म्यूटेंट्स हैं, एम वन और एम टू, दोनों में सेम फिनोटाइप देखने को मिल रहा है, लेकिन जब इन म्यूटेंट्स की शादी कराई गई और इनसे बच्चे पैदा हुए तो उन बच्चों में म्यूटेशन देखने को नहीं मिला। लॉजिक सिंपल सा ये है कि एम वन को एम टू से क्रॉस कराया तो एफ वन जो मिला मुझे वाइल्ड मिला, और इस बात को ध्यान रखना आगे। म्यूटेंट्स की पिक्चरें तो बहुत देखी होंगी, वुल्वरिन याद है, लोगान पिक्चर का, X-Men मूवीज के अंदर से कैरेक्टर आया था निकल करके ये, और इसकी एक फेवरेट हीरोइन भी थी जीन। मूवीज में तो ये दिखाते हैं भाई अगर इन दोनों की शादी हो जाती तो म्यूटेंट बच्चे पैदा होते, चाहे लड़का चाहे लड़की। बट जब हम जेनेटिक्स की बात करते हैं ना तो जेनेटिक्स में ये रूल फॉलो नहीं होते। हो सकता है वाइल्ड मिल जाए, बट किसकी कहानी क्या है ये बात समझने के लिए ये मान लो कि कोई फिनोटाइप है, उस फिनोटाइप को बनाने के लिए एक एंजाइम चाहिए बी, जो किसी इंटरमीडिएट को कन्वर्ट करेगा फिनोटाइप में, और इस इंटरमीडिएट को बनाने के लिए सबस्ट्रेट से एक एंजाइम चाहिए ए। जब तक ए और बी दोनों नहीं होंगे तो सबस्ट्रेट मेरा फिनोटाइप में कन्वर्ट नहीं होने वाला। और मान लो कि भी ए को बनाने की जीन है ए जीन और बी एंजाइम को बनाने के लिए बी जीन है। अगर ये दोनों म्यूटेशन दो अलग अलग जीन्स के थे तो हाइब्रिड बनने पर जो हेटेरोजाइगोट बनेगा ना, अगर मेरी जीन ए एक कॉपी खराब है तो दूसरी कॉपी तो ठीक है, एंजाइम बन जाएगा। जीन बी की एक कॉपी खराब है म्यूटेशन की वजह से, दूसरी कॉपी तो ठीक है, बन जाएगा।
अब क्योंकि ए और बी दोनों बन रहे हैं तो फिनोटाइप तो डेवलप होगा ना। ये उस केस में है जब मेरे दोनों म्यूटेशन दो अलग अलग जीन के थे। लेकिन अगर दोनों म्यूटेशन सेम जीन के होते तो जो हेटेरोजाइगोट बनता है इनका, उस हेटेरोजाइगोट में ए की दोनों ही कॉपी खराब मिलती। और जब बताओ मुझे सबस्ट्रेट को इंटरमीडिएट में कन्वर्ट करने वाला पहला एंजाइम ही नहीं है तो पाथवे चलती क्या, फिनोटाइप बनता क्या, इसलिए ये म्यूटेंट है। तो रूल ध्यान रखो इस कहानी के अंदर, कंप्लीमेंटेशन की स्टोरी है और ये इसीलिए होती है कि हम ये चेक कर सकें कि दो म्यूटेशन एक जीन के हैं या नहीं। अगर एक म्यूटेंट को दूसरे म्यूटेंट से क्रॉस करा के म्यूटेंट ही मिलता है, म्यूटेंट इंटू म्यूटेंट से म्यूटेंट मिल रहा है, तो आप बोलोगे कि दोनों म्यूटेशन एलीलिक थे, एक ही जीन के दो कॉपीज। लेकिन अगर दोनों म्यूटेशन क्रॉस कराने पर वाइल्ड मिलता है तो आप बोलोगे कि वो दोनों एलीलिक नहीं थे। बात समझ में ना आई हो ना तो ये वाला क्वेश्चन दोबारा रिपीट करना और हाथ से कागज पे लिख करके ड्रॉ करके तब बनाना। कहानी शुरू हुई थी X-Men से, और X-Men की बहुत मूवीज आई हैं जिन मूवीज ने हमें म्यूटेंट्स क्या होते हैं ये बड़ा समझाया और इंटरेस्ट भी जगाया कि हम म्यूटेशन समझ सकें और म्यूटेंट्स की बात कर सकें, और इसीलिए आज हमारी कहानी बड़ी आसान सी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर उनचास, भाई ये रिकम्बिनेशन क्रॉसिंग ओवर का क्वेश्चन है जिसमें जीन्स के मैपिंग की बात कर रखी है। जब भी कभी तुम्हारे सामने इस तरह के क्वेश्चन आ जाए तो डाटा को देख लो और डाटा को सॉल्व करना शुरू कर दो। आठ फिनोटाइप है ना, तो बस कहानी Solved है। समझो कैसे। देखो, अगर कोई तीन जीन का सेट है, डोमिनेंट और रिसेसिव, जब कभी मियोसिस वन होगा तो दोनों होमोलोगस क्रोमोसोम पेयर करेंगे और रिकम्बिनेशन होगा। रिकम्बिनेशन का मतलब है DNA के फ्रेगमेंट एक्सचेंज हो जाएंगे और नए तरह के सेट बनेंगे। जैसे जहां एक DNA पर कैपिटल ए के साथ में कैपिटल बी के साथ में कैपिटल सी था, तब जो नया कॉम्बिनेशन है उसमें कैपिटल ए के साथ में स्मॉल बी और स्मॉल सी आ गया, क्योंकि DNA एक्सचेंज हो गया। क्रॉसिंग ओवर हो सकता है इन दो जीन के बीच में हो जाए एक क्रॉस ओवर, या इनके बीच में हो जाए दूसरा क्रॉस ओवर, या फिर दोनों इकट्ठे हो जाएं जिसे बोलते हैं डबल क्रॉस ओवर। तो जब भी कभी ऐसा डाटा दे रखा हो तो सबसे पहले जो सबसे ज्यादा नंबर वाले हैं वो है पेरेंटल टाइप के, बाकी बचे हुए सिंगल क्रॉसओवर्स के, और जो सबसे कम डाटा दे रखा है वो है डबल क्रॉसओवर के। अब क्योंकि इस क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि ए और सी के बीच में क्या डिस्टेंस है, तो तुम्हें केवल ये ध्यान रखना है कि ए और सी के बीच में होने वाले जितने भी क्रॉस हैं उन सबको काउंट करोगे। तो फार्मूला सिंपल सा है, टोटल लोग कितने हैं हजार, और इसमें से रिकम्बिनेंट कितने हैं। रिकम्बिनेंट वो होते हैं जो पेरेंटल टाइप के नहीं है, जिनमें नया कॉम्बिनेशन है। तो पेरेंटल टाइप को छोड़ दो और बाकी सबको जोड़ लो। जोड़ के आया वन एटी टू। डिवाइड करके सॉल्व करोगे तो पॉइंट वन एट टू आएगा, जिसे सेंटीमोर्गन में दिखाने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और आंसर बन जाएगा एटीन पॉइंट टू। इतना भी मुश्किल क्वेश्चन नहीं था ये, बट ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व करने के लिए थोड़ी सी रिकम्बिनेशन की जानकारी पहले से होनी जरूरी है। क्वेश्चन नंबर पचास, अब यहां पूछ रखा है कि भाई एक सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग एंजियोस्पर्म प्लांट है, एंडोस्पर्म सेल्स के अंदर चार पॉइंट एट है। छूटते सवाल करो भाई, एंडोस्पर्म सेल कैसी है, डिप्लॉइड है, हैप्लॉइड है, ट्रिप्लॉइड है। और फिर पूछ रखा है कि माइक्रोस्पोरोसाइट्स के अंदर कितना DNA होगा, तो भाई एंडोस्पर्म होता है ट्रिप्लॉइड। अब अगर ट्रिप्लॉइड में DNA है इतना, तो इसकी हैप्लॉइड क्वांटिटी कितनी हुई, तीन से डिवाइड कर दो आंसर निकल आएगा। तो हैप्लॉइड अगर इतना होता है तो माइक्रोस्पोरोसाइट जो कि डिप्लॉइड होता है वो कितना होगा, मल्टीप्लाई बाय टू कर दो, आंसर निकल आएगा तुम्हारा थ्री पॉइंट टू।
तसल्ली से बैठ करके जरूर अपनी कॉपी पर पेन चला के करोगे तो ये चीजें आराम से क्लियर हो जाएंगी। जब एंडोस्पर्म की बात कर ही रहे हैं तो ये भी जान लो कि एंडोस्पर्म ट्रिप्लोइड होता है। जब कभी एम्ब्रियो बन जाता है तो वो डिफरेंट स्टेज में, जैसे कि ग्लोबुलर एम्ब्रियो, बाद में हार्ट शेप एम्ब्रियो बन करके एक मैच्योर एम्ब्रियो तैयार होता है। यही एंडोस्पर्म है जो बाद में चल करके स्टोर्ड फूड के रूप में सीड के काम आएगा, एम्ब्रियो को खाना देगा। चाहे मोनोकोट की बात कर लो, चाहे डाइकोट की बात कर लो, जो फल तुम खाते हो ना उसमें एंडोस्पर्म की स्टोरी सीड के अंदर है। आम की गुठली तो तुम चबाते नहीं, तो इसलिए तुम्हें एंडोस्पर्म की कहानी याद नहीं रहती। जो तुम खाते हो आम का पार्ट, भाई ये तो मीजोकार्प है, जूसी। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, ये लंबे लंबे स्टेटमेंट मत पढ़ो, पहले छोटे ही पढ़ लो तो तुम्हें ये तो आइडिया मिल जाएगा कि क्वेश्चन किस बारे में है। Trophic level, habitat, ecosystem, niche, ecological pyramid. अब मुझे बता दो भाई, ये कभी पढ़े हैं नहीं पढ़े हैं? क्या तुम नहीं जानते कि मछली को मछली खाती है? और इकोसिस्टम में हम लोग ट्रॉपिक लेवल की तो बात करते थे, प्लांट बनाते हैं खाना जिन्हें बोलते थे प्रोड्यूसर, जिन्हें खाते हैं प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर टर्शियरी कंज्यूमर या फिर टॉप कार्निवोर्स। तो कौन किस लेवल पर है खाने की चैन में, ये ट्रॉपिक लेवल थे। तो सभी ऑर्गेनिज्म जितने लिविंग सिस्टम में रहते हैं हर एक का कोई ना कोई काम भी होता है। वो कर क्या रहा है वहां जंगल में, पिक्चर देखना थोड़ी आया है। तो जो भी उसका रोल है ना, वो रोल नीच है। रोल तो हमारे भी होते हैं अपने दोस्तों में, कभी आग लगाने के, कभी लड़वाने के। तो काम लोगों के घर में भी होते हैं। कोई इंसान घर में खाना बनाता है तो कोई आराम करता है। हैबिटेट हम उस एरिया को बोलते हैं जिसमें लिविंग ऑर्गेनिज्म रह रहे हो, और ये फिजिकल एनवायरनमेंट है। पानी कैसा है, टेम्परेचर कैसा है, जमीन कैसी है। और जब भी कभी इस फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ में ऑर्गेनिज्म को भी जोड़ दो तो भाई इसे आप बोलोगे इकोसिस्टम। आ गए क्वेश्चन पे वापस। तो अब सोच के बताओ, position of species in a food chain, trophic level हो गया या नहीं हो गया? Physical environment of the organism, habitat हुआ या नहीं हुआ? तो पी का टू दो ऑप्शनों के अंदर है, आर का वन एक ही ऑप्शन में है, तो ऑप्शन तुम्हारे सामने आ गया निकल करके, और बाकी तुम पढ़ोगे अपने आप। तो इन थोड़े से क्वेश्चनों से भी ज्ञान तो बढ़ा होगा और तुम्हारी बगिया में भी कुछ नए फूल खिलने शुरू हो गए होंगे। ये बगिया जो मन के अंदर है, जो क्वेश्चन की तैयारी कर रही है, ऐसी बहुत सारी छोटी छोटी जानकारियों को बड़े सटीक तरीके से निकाल के लाते हैं आई फ्लाई के अंदर। ये क्लासेस लाइव होती हैं या ऑफलाइन होती हैं। लाइव करने के लिए आप स्काइप या व्हाट्सएप पे ज्वाइन कर सकते हो, बहुत अफोर्डेबल है। क्लासेस ज्वाइन करने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो nine zero one three nine zero two nine eight one. और जब भी ना पढ़ते पढ़ते थक जाओ तो भाई इस बात को याद रख लेना कि आज है छब्बीस जनवरी, देश के लिए भी कुछ फर्ज है तुम्हारा। ये एग्जाम केवल तुम्हारी कहानी नहीं है। इस एग्जाम को पार करोगे तो तुम्हारा तो फ्यूचर बनेगा ही बनेगा, बट तुम्हारे साथ देश भी डेवलप करेगा। पढ़ोगे तुम तो बढ़ेगा देश। और अपने आप से आज उठकर कसम खाओ, थकना नहीं है, अपने लिए नहीं, अपने घर वालों के लिए नहीं, देश के लिए करना है। और जब तुम देश की सोच के करोगे ना काम को, तो यार सब काम आसान हो जाने वाले हैं। मन में एक फीलिंग लेके आओ, हम भारत माता से हैं और भारत माता के लिए ही हमें करना है।
और तब मुझे बताओ कि तुम्हारे अंदर थकान कहां से आएगी। देश के सिपाही बॉर्डर पे अपनी जान लड़ा रहे हैं हमारे लिए, क्या हम यहां बैठ करके अपने घर में हम पढ़ नहीं सकते? क्या मेहनत नहीं कर सकते? कुछ तो काम करेंगे ना, हम भी तो रोल निभाएंगे, हम भी तो सिस्टम का पार्ट हैं, हम कैसे पीछे रह जाएंगे? अगर ये वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक करना मत भूलना, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई बड़ी सी घंटी के साथ, और शेयर कर लो व्हाट्सएप पे या फिर फेसबुक पे या जहां तुम्हारा मन करता हो। किसी की छत पे भी फेंकना हो ना तो कागज पे लिख के हवाई जहाज बना के उड़ा देना। और छब्बीस जनवरी की सभी को शुभकामनाएं। आज का दिन बेकार मत करना, रिपब्लिक डे है, ताकत का प्रदर्शन करना, जैसे हमारी सेना करती है ऐसे ही आज तुम भी करना पढ़ाई के साथ। तुम्हारी जंग तो अब कुछ दिनों बाद ही है और हारोगे तो तुम हो नहीं, मुझे इतना यकीन है। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।